जब भी हम ढाबे या रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं ना तो white gravy में जो भी recipes आती हैं, हम यही सोचते हैं कि यार कैसे बनाया होगा। लेकिन ये बनाना बहुत ही आसान है। आज मैं आपको बताऊंगी इसके सारी ट्रिक्स एंड क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करते हैं। तो देखिए, सिंपल सा है, कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं करना है आपको। एक पैन लेना है, उसमें प्याज डाल देने हैं, खरबूजे के बीज, हरी मिर्च, साथ ही काजू। काजू और खरबूजे के बीज इसमें जाएंगे। अगर खरबूजे के बीज नहीं है आपके पास तो सिर्फ काजू डाल सकते हो। इसके साथ ही देखिए लहसुन, तेज़पत्ता, अदरक, थोड़ा सा जीरा डाला है, काली मिर्च, लौंग और खसखस मैं डाल रही हूँ इसमें। खसखस भी बहुत अच्छा लगता है इन recipes में, तो ये भी आप डालें और हेल्दी भी हो जाएगा थोड़ा सा। और इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें पानी, नमक डालकर इन सब चीज़ों को ना अच्छे से कुक कर लेना है। तो कुक करेंगे ना तो क्या होगा, जो कच्चापन है सारी चीज़ों का वो निकल जाएगा और पीसकर फिर अच्छे से आप ये ग्रेवी बना पाओगे। तो सारी चीज़ों को बॉईल कर लेना है। बॉईल होने के बाद ना इनको ठंडा कर लेंगे। तो आप देख सकते हो जो प्याज है वो ट्रांसपेरेंट हो गया है और सारी चीज़ें अच्छे से बॉईल हुई लग रही हैं हमें। तो बस अभी इनको ठंडा होने देंगे। अब क्या करेंगे, जो सारी चीज़ें हमने ठंडी की थी उनको हम पीस कर बहुत फाइन उसका एक पेस्ट बना लेना है। अभी तेल गरम करेंगे और तेल में हम डालेंगे ये जो पिसा हुआ पेस्ट है वो। इसका बहुत फाइन पेस्ट आपको बनाना है। अगर बहुत फाइन पेस्ट नहीं बना है तो इसको छान लें, छान कर फिर यूज़ करें तो आपका जो क्रीमी टेक्सचर है ना वो आएगा। मैंने छाना नहीं है, इसको बारीक पीस लिया है। और सरसों का तेल मैं यूज़ कर रही हूँ। ये एक बार तो येलो लगता है, लेकिन जैसे ही हमारी ये ग्रेवी पकेगी उसके बाद कलर जो है वो वाइट ही रहेगा, उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप सरसों का तेल यूज़ नहीं करना चाहते तो जो भी कुकिंग ऑयल आप खाते हो उसमें आप इसको बना सकते हो, अदरवाइज़ घी या बटर में भी बना सकते हो। तो इसको अच्छे से मैंने कुक किया, जार को धोकर थोड़ा सा उसमें पानी डाल के फिर वो भी मैंने इसमें डाल दिया और इसको भी अच्छे से पका लिया है। तो बहुत ही देखिए कितना आसान है ये बनाना, लेकिन हमको हमेशा ऐसे लगता है कि पता नहीं यार कितनी मुश्किल होती होंगी ये recipes, लेकिन बिल्कुल मुश्किल नहीं होती हैं। आप ज़रूर इनको ट्राई करें। तो अच्छे से सारी चीज़ों को और पका लेंगे हम। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, नमक और डालेंगे और इसके साथ ही दो चम्मच हम चीनी की डालेंगे। हल्की सी मिठास मिठास होती है इस ग्रेवी में, क्योंकि जो भी recipes ऐसी बनती है ना उनमें हल्की मिठास होती ही है, तो प्याज से भी मीठी हो जाएगी वैसे तो, लेकिन थोड़ी सी चीनी हम ऐड करेंगे तो वो जो ढाबा पे आप खाते हो ना वो वाला फील आएगा आपको। इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप मलाई। आप चाहो तो फ्रेश क्रीम इसमें डाल सकते हो और कुछ लोग दही भी डालते हैं।
white gravy में। तो खटास अगर आपको चाहिए तो आप वो भी डाल सकते हो, लेकिन हमें हल्की सी मीठी वाली ग्रेवी चाहिए थी तो हमने चीनी डाली है और साथ में ये हरा धनिया डालकर इसको फाइनल टच हमने दे दिया है। और आप देख सकते हैं कितनी ये टेम्पटिंग सी white gravy हमारी बनकर तैयार है। तो मैंने तो इसको बनाया था white gravy मलाई कोफ्ता के लिए, आप किस चीज़ के लिए बना रहे हो वो मुझे ज़रूर बताना, बट ट्राई ज़रूर करना एक बार। और अगर आपको लगे कि हाँ बिल्कुल एकदम जैसे हम ढाबे या रेस्टोरेंट में खाते हैं वह वो ही टेस्ट टेस्ट आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना और एंजॉय करना इसे। और अच्छी लगे रेसिपी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि ऐसी ही टेस्टी टेस्टी recipes आपको मिलती रहें। Thank you for watching my video. Bye bye.